11 क्लास स्टार्ट करतें मैं न्सी आड़ी में एक साइस नमबर 3.3 लास वीडियो मैंने इसके बाकी कोश्चन जो 3.2 के करवा दिये थे मैंने फाउले भी साहे लिखवा दिये थे फिर भी कोई बाद है फाउले जहां यूस होगा वही फाउले मैं लिखके द्वारा से आपको बता दूँगा तो start कर दे 3.3 question में first question कोई मिस नहीं हुए question आपका first question से मैं start करे जा रहा हूँ question में यहां दे रहा है कि sin square 5 by 6 plus cos square 5 by 3 mass 10 square 5 by 4 is equal to minus word upon two तो यह πाई क्या है पाई में अधा इधा रेडियन फार्म होती है तो यह पाई बाई सीक्स को कया सोचेंगे पाई बाई बाई सोचेंगे we दिगरी में पाई बाई यह वार न boat थोड़ा आपको एजी रहेगा क्योंकि में जादा यह जिए जूर्ण चीज़े और Pi भाइ 4 होता है 45 डिग्री बस और Pi होता है आपका 180 डिग्री रेडियन से डिग्री में जाने के लिए तो ठीके स्टार्ट करते हैं अभी आपको याद होगा कि आपके sin square Pi by 4, Pi by 6 यानि के sin square Pi by 6 means कितना है 30 डिग्री आया इसी तरह से cause square Pi by 3, Pi by 3 कितना होता है 60 डिग्री होता है 10 square Pi by 4 इस होता है 45 तो बस आप करना है कि value put करने यार कि square है यहाँ पे तो value put करने पे जो बचेगा उसकी square कर देंगे तो sin30 जिसे 1 अपा ang 2-0 square कर देंगे plus cost 16 कितना होता है ? 1 स्क्वार कर देंगे 1045 कितना होता है 1 होता है square कर दे तो 1 अपा फहर in by 4 , findet मैंस का 1 तो इसको calculate करेते हैं तो लेते हैं करते हैं LCM तो LCM कितना हैं 4 तो 1 plus 1 minus 4 तो बचा कितना निकल 2 upon 4 यानि कि 1 upon 2 विदे निके design हो गया, approved हो गया, clear हो गया होगा अगले question बाते हैं एकला question में same to same ऐसे ही है first question था second question बाते है दे रहा का 2 sin square pi by 6 plus cos square cos square 7 pi by 6, value काफी बढ़ी आगई, cos square pi by 3 और lana कितना 3.2 तो यहां पर एक value काफी बढ़ी आगई, जितना दे रखा है 7 pi by 6, कोई बात नहीं लगाने के तरीका बहुत simple है तो यहां पर कितना होगे, sin square, pi by 6 means 30 degree, cos square, अब यहां आई यह 5 by 6 कितना होगे, 5 by 6 होगे, 5 by 6 होगे, 7 into कितना है, 210, यहां यहां पर कितना है, cos square pi by 3 मतलब 60, तो जानते है, sin 30 कितना होगे, 1 upon 2 होगे, put कर दीजिए, cos 6, 210, यह कैसे निकाले है, तो इसकी जो है मैं इसे last video बताया है, कैसे value निकालते हैं, फिर भी मैं बताता हूँ, कैसे निकाली जाएंगे, तो हम लोग जानते हैं, इसको 210 value जो होती है, एक सासी थोड़ी जादा होती है, वो कितनी जाद होती है, 30 जाद होती है, इसको मैं लिख दूंगा, cos 180 plus 30, अब यहीं बन गया फ इसकी value पूट करें, तो 60 कितना होती है, 1 upon 2, 1 upon 2 का square लेते हैं, क्यों यहाँ पे लगा हुआ है square, तो यह 2 into 1 upon 4, plus 4 into 1 upon 4, यह तो cancel out हो गया, तो बचा कितना है, यह भी तो cancel out होती है, बचा कितना 1 upon 2 plus 1, add करें, तो add करेंगे, तो simple सी बात है, तो 2 answer आ जाएगा, तो complete हो चु minus cosec theta, negative क्यों आया, negative इसलिए आया, क्योंकि यह quadrant जो इसका है, वो कौन सा आ रहा है, 80 plus theta means third आ रहा है, वो third quadrant में cosec होता है, negative, इसलिए मैंने यह आपे sign जो लिया है, take है, negative sign, take है, तो ठीक है, अगले question बहाते हैं, जल्दी से यह तो clear होगे आपको, तो अगला question मैंने यह note कर लिए है, question क्या है, cot square pi by 6 plus cosec pi, 5 pi by 6 plus 3 10 square pi by 6 is equal to lana है, मुझे 6, तो ठीक है, पहले replace कर लेते हैं, degree में, degree में ऐसा जोरी नहीं होता है, कि degree में replace करें, अगर आपको ऐसी डालना चाहते हैं, ऐसे भी आसे put कर सकते हैं, कोई वो problem नहीं है, मैं थोड़ा सा आपको असान बनाने असले ऐसा कर रहा हूं, तो यह कितना आगया, 30 आगया, यह कितना होगा, 5 by 6 कितना होता है, 5 by 6 जो होता है, अपका 30, 35 cents करिए, तो कितना हो जाएगा, 150, इसी दा से यहाँ पर आते हैं, तो 5 by 6 मार्लब 30 degree, जानते हैं, cot 30, कितनी value होता है, cot 30 होता हमारा road 3, square कर देंगे, cot 150, तो cot 150, मिस इसको लगाना पड़ेगा, अलाग से, तो cot 180, कैसे लगाएंगे, जा 180 180 से कम है कितना गम है सिफ 30 कम है तो कॉसेक 180 में सथीटा कितना होता है यह होता है कॉसेक ही 30 होता है क्यों होता है क्योंकि हमारे पास यह value जो आ रही है 180 से कम और 180 से कम जो value होती है second quadrant और second quadrant में कॉसेक जो होता है positive होता है क्योंकि A, S, T, C, Sine और कॉसेक होता है positive इसलिए आएगा यहाँ पे सिफ कॉसेक 30 कॉसे 30 is only 2 तो यहाँ पे 2 put किया जाएगा अब आते हैं यहाँ पे 1030 तो 1030 जानते हम लोग कितना होता वरापॉन रूट 3 लेकि लगा है यहाँ पे साथ म क्लियर आपको हो चुका है copy pen रखे साथ में और लिखते रहेए मेरे साथ अभी आपको सारे कोशन क्लियर हो जाएगो जिन बच्चों आप तो इस चैनल सब्राइब नहीं किया जल्दी से सब्क्राइब पर लिए तो कि सारे के सारे वीडियो इस पर अवलेवल है आप जाए यहां पर वैल्यूस में नोट कर रहा हूं कि यह वैल्यूब है नोट कर लिए हैं कितना 2 sin square 3 5 by 4 प्लस का 2 cos square 5 by 4 प्लस 2 sec square 5 by 3 तो पहले लाना के tell लिए तो पहले जो हैं इसको डिगरी में change कर लेते हैं ताकि सोचने में थोड़ा असान हो जाए तो 5 by 4 तो कितना होते है 35 प्लस 2 sec square 5 by 3 मतलब कितना होता 60 होता डाल दीजिए अब आती 135 की value कैसे निकाली जाएगी तो 135 की value जो निकालने का तरीका है वही है जो मैंने उपर apply किया था 180 माइनस कितना का में 45 का में तब यह फॉल्णा क्या होता है sin 180 मैस theta is sin theta तो sin theta कितना आ गया है 1 upon root 2 तो मैं यहाँ पर put कर देता हूँ लेकिन यहाँ 7 में लगा है square इसलिए यहाँ भी मैं लगा दूंगा square अब cos 45 कितना होता है 1 upon 2 इसकी value होती है सब्सक्राइब करते हैं समझ में आपके सब आ रहा है बस note करते रही है 1 upon 2 हो गया 2 आगया 1 upon 2 प्लस अभी value कितनी आ जाएगी 2 दो हो गया 10 दो हो गया complete answer तो इस तार से सारे question cover हो गया आपके 1 to 4 मिलते हैं next video में next question के साथ या रखेगा easy way से अगर सीखना है तो channel करना होगा subscribe ताकि आपके तक पहुत चेके new से new video की notification तो मिलते है next video में